इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी वाइ सटम टाबलेट is a combination medicine used in the treatment of allergic symptoms such as runny nose, stuffy nose, sneezing, itching, swelling, watery eyes and congestion और stuffiness यह श्वासमार्ग में सूजन को कम करता है जिससे सांस लेना आसान हो जाता है वाइ सटम टाबलेट is taken with or without food in a dose and duration is advised by the doctor dose आपकी condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है अपनी health care team को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्योंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं सबसे सामाने side effect में चली आना, diarrhea यानि की dust, उल्टी, मूँ सूखना, सिर्दर्द, त्वचा पर rash, flu जैसे लक्षन और थकान हैं इन में से अधिकान शस्थाई होते हैं और आमतोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं अगर आप इन में से किसी भी side effect को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें इस दवा से आपको चक्कर या नींद आ सकती हैं इसलिए जब तक आप यह नजान ले कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती हैं तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसमें मानसिक फोकस की आवशक्ता होती है यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपको अधिक नींद आ सकती है सेल्फ मेडिकेशन का समर्थन न करें या किसी दूसरे व्यक्ति को अपनी दवा का सुझाव न दें यह दवा लेते समय बहुत सारे फ्लूइज लेना फायदे मंद है अगर आप किडनी से पीडित हैं तो इस दवा का सेवन शुरू करने से पहले डॉक्टर को सूचित करना महत्वपूर्ण है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद